आप यहाँ देख सकते हैं मेरी अप्लिकेशन डलोन हो चुका है, तो हम इसे औपें करेंगे, औपें करेंगे तो आपको अपना मोज नमर यहाँ पे ऐड़ करना होगा, ठीक है, मोज नमर एड़ करने के बाद गिप टो OTP पे किलिक करना होगा, तो यहाँ पे आपको OTP ले था है कभी कभी ठीक है उसके बाद आपको continue पर किलिक करना होगा उसके बाद allow permission देना होगा ठीक है जो भी permission मांग रहा है तो आप यहां देख सकते हैं कि यहां भी एप्स है वह open हो चुका है तो नीचे में थीरी नमर आप्सन लॉन प्रोडेक्ट पर किलिक करना है जब इस पर किलिक करेंगे तो यहां पर download लोन टिक है तो यहां पर कुछ percentage वाई लिखा रहा है तो यहां पर थोड़ी साथ करना है वीट करने के बाद यहां पर पुर्य सौव करने के बाद आगे का प्रोसेच होगा तो यहां पर हम वेड कर रहे हैं तो यह वीडियो को थुरा हम एस्किप कर देते हैं तो आप यहां देख सकते हैं कि हम वीडियो को एस्किप कर दी हैं और यह 100% हो चुका है फिर भी यहां पर आपको वेट करनी है आप यहां देख सकते हैं लॉन अप्रूवल उसके बाद गिप्ट एश्टार्ट पर किलिक करना है तो हम यहां पर किलिक कर रहे हैं उस पर जब आप किलिक करेंगे तो कुछी इस तरह से अपको दिखा देगा उसके बाद यहां पर basic details एड़ करना है जिसमें आपको full name और date of worth ठीक है यह आपको अपर जिसमें add करना है तो मैं यहां पर add कर रहा हूँ आपको next पर क्लिक करना होगा next पर कुछ इस तरह से अडरेश आपको दिखा देगा यहां पर paint नमर और work details आपको add करना है ठीक है तो आपको paint card का number add करना है और जो आप काम कर रहे हो उसके बाद आपको next पर किलिक करना होगा तो यहां पर भी आपको wait करना होगा और यहां पर कम से कम आपको समय लेगा है 102 मिनट ठीक है उसके बाद आपको bank statement आपको यहां पर add करना होगा तो bank statement bank से ही ले लेता है automatic तो आपको bank details इसमें add करना होगा तो जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि मैं अपना bank account select करता हूँ जिस bank मैं आपका खाता है तो bank statement आपलोड करने के लिए आपको bank ही select करना होगा तो मैं bank verify होगा ठीक है bank में OTP जाएगा और automatic वहां से ले लेगा तो आप यहां देख सकते हैं कि OTP send हो चुका है और यहां पर OTP भी आ गया है तो यहां पर automatic processing हो रहा है तो यहां पर हम wait करेंगे बैंक verify details में थोड़ा समय लगता है इसलिए ठीक है और जो mobile नमर जो bank में लिंक है उसी mobile नमर पर OTP जाएगा इतना बात आपको याद रखना है तो यहां पर processing में भी थोड़ा समय लग रहा है उसके बाद आप यहां देख सकते हैं कि जो मेरा OTP था वो गलत था फिर से हम new OTP recent OTP पर click करेंगे और new OTP smart करेंगे फिर उसके बाद verify पर click करेंगे तो यह मेरा verification bank detail से वो complete हो जाएगा तो आप यहां देख सकते हैं मैं यहां पर complete कर रहा हूँ उसके बाद यहां पर share bank statement यानि जो आपका bank है वो apps ना भी apps को statement share करने का permission मांग रहा है तो फिर OTP जाएगा और फिर verify होगा यहां पर तो आप यहां देख सकते हैं कि generate your bank statement यह आपका जो bank है वो उसको statement दे रहा है तो यहां पर complete करने के बाद जो भी आपका loan product हो आ जाएगा और अपना loan आप ले सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से आप नाभी apps में account मना के अपना loan apply कर सकते हैं तो चले दोस्तो नेक्स वीडियो मिलते हैं